Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो प्रीवियस कुछ वीडियोस में हम महारस, उपरस, साधारण रस को डिटेल में एक्सप्लेन कर चुके हैं, या शॉर्ट में अगर उनका सिर्फ शोधन और मारण पूछा जाता है तो उसे भी हम इजीली कवर कर चुके हैं। तो हमारे सिलेबस के अकॉर्डिंग महारस, उपरस व साधारण रस के बाद हमारा नेक्स्ट टॉपिक आता है धातु वर्ग। तो आज हम धातु यानी कि मेटल वर्ग को डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का टॉपिक। धातु यानी कि मेटल वर्ग में मोस्टली पोर्शन तो हमारा लर्न करने वाला और समझने वाला ही है। इसमें जो कुछ समझने वाला होगा उसे हम समझते हुए चलेंगे और जो ट्रिकी फॉर्म में लर्न करने वाला होगा उसे हम ट्रिक फॉर्म में लर्न करते हुए चलेंगे। तो सबसे पहले देख लेते हैं धातु की निरुक्ति। तो धातु की निरुक्ति देखने से पहले हमें धातु का एक पर्याय लर्न रहना बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि उसी पर्याय से ही हमारे धातु की निरुक्ति होती है। धातु का वो पर्याय है लोह। तो धातु को लोह के नाम से भी जाना जाता है। धातु का ये पर्याय लर्न रखना बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि कभी-कभी EXAM में धातु वर्गीकरण न लिख के डायरेक्टली हमारे पास क्वेश्चन आ जाता है कि लोह का वर्गीकरण लिखिए या लोह वर्ग को डिटेल में डिस्क्राइब करिए। तो हमें कंफ्यूज नहीं होना है। धातु की जगह अगर कहीं लोह लिखा हुआ दिखता है तो हमें रिलेट कर लेना है कि यहाँ पे धातु का पर्याय लिखा गया है। तो चलिए अब देखते हैं हमारी धातु की निरुक्ति। तो क्या है, वर्तमान समय में लोह एवं धातु दोनों एक दूसरे के पर्याय बताए गए हैं, जो हम अभी तक डिस्कस कर चुके हैं। उसके बाद अब देख लेते हैं धातु की निरुक्ति। तो धातु को लोह भी कहा गया है, तो अब इसमें अब कंफ्यूज नहीं होना है। तो लोह शब्द लोह धातु से बना होता है, जिसका अर्थ खींचकर निकालना होता है। तो प्रत्येक धातु अपने खनिजों से खींचकर निकाले जाते हैं, इसीलिए इन्हें लोह की संज्ञा दी जाती है। जैसे लोहा यानी कि आयरन जो हमारी धातु है उसका जो खनिज गैरिक होता है, गैरिक से लोहा को प्राप्त किया जाता है। मतलब गैरिक जो हमारा खनिज है उससे हम लोहा यानी कि आयरन को प्राप्त करते हैं, या कह सकते हैं गैरिक जो हमारा खनिज है उससे हम अपनी लोहा यानी कि आयरन धातु को खींचकर निकालते हैं या उसे हमें प्राप्त होता है। तो फर्स्ट लाइन तो हमारी क्लियर हो जाती है, ठीक है। और इसका दूसरा अर्थ है कि जो शरीर के दोषों व रोगों को खींचकर बाहर निकालते हैं उसे लोह कहते हैं। तो हम कह सकते हैं कि हमारी जो धातुएं होती हैं वो शरीर से दोषों और रोगों को खींचकर बाहर निकालती हैं, इसलिए इन्हें लोह या धातु कहा जाता है। तो ये लाइन भी हमारी क्लियर हो जाती है। इसके बाद अतः लोह शब्द से सभी प्रकार की धातुओं को ग्रहण किया जाता है। जो चीज़ को हम स्टार्टिंग में डिस्कस कर चुके हैं कि लोह शब्द से हमें धातुओं को ग्रहण कर लेना है। चलिए अब देख लेते हैं लोह यानी कि धातु वर्गीकरण कि हमारी धातुओं को कैसे वर्गीकृत करा गया है और ये कितने प्रकार के बताए गए हैं, धातुओं की संख्या कितनी बताई गई है। तो ये सब चीज़ें अब हम डिस्कस करेंगे। तो धातुओं का वर्गीकरण तीन कैटेगरी में कैटेगराइज करा गया है। पहला है हमारा शुद्ध लोह, दूसरा है पुती लोह और तीसरा है मिश्र लोह। शुद्ध लोह हम किसे कहेंगे? जो केवल एक ही धातु के परमाणु से बने हो, जैसे कि स्वर्ण यानी कि गोल्ड है तो गोल्ड सिर्फ एक ही परमाणु से बना होगा, मतलब इसके साथ कोई दूसरी धातु का मिश्रण नहीं होगा। गोल्ड है तो वह गोल्ड ही से बना होगा, ठीक है। और उसके बाद शुद्ध लोह को अगर हम अग्नि पे तपाते हैं तो यह सुदृढ़ और सुंदर भी हो जाते हैं। उसके बाद दूसरा आता है पुती लोह। पुती का मतलब होता है दुर्गंध। तो ऐसे लोह जो अग्नि पर तपाने पर शीघ्र पिघल जाते हैं और तपाते समय इनमें पुती यानी कि दुर्गंध आती है, तो इन्हें क्या कहते हैं हम? पुती लोह कहते हैं। इसमें तीन आते हैं हमारे, नाग, वंग और यसद, ठीक है। उसके बाद आते हैं मिश्र लोह। तो मिश्र से तो हम इजीली रिलेट कर लेंगे कि ऐसी धातुएं जो मिश्रित होकर बनाई जाती है, मतलब जिसमें एक से अधिक धातुओं को मिलाकर संयोग कर बनाया जाता है। तो चलिए धातुओं के इस वर्गीकरण को रीड भी कर लेते हैं, जिससे कि हमारी चीज़ें और क्लेरिफाई होती चले जाए। तो देखते हैं, फर्स्ट था हमारा शुद्ध लोह। तो शुद्ध लोह किसे कहते हैं? जिस धातु में कोई अन्य द्रव्य आदि मिश्रित न हो, अर्थात केवल उस एक धातु के ही परमाणु से बने हो, उसे शुद्ध लोह कहते हैं। मतलब कोई अन्य धातु का मिश्रित न हो और एक ही परमाणु से बना हो, उसे हम क्या कहेंगे? शुद्ध लोह कहेंगे। और इनको जब हम अग्नि पर तपाते हैं तो ये सुदृढ़ और सुंदर हो जाते हैं। तो शुद्ध लोह में आ जाते हैं हमारे चार धातुएं, स्वर्ण, रजत, ताम्र और लोह, ठीक है। उसके बाद चलते हैं पुती लोह। तो पुती लोह क्या था? जो धातुएं अग्नि पर तपाने पर शीघ्र पिघल जाती हैं और तपाते समय इनमें से पुतिगंध यानी कि दुर्गंध निकलती है, इन्हें पुती लोह कहते हैं। ये हैं हमारे तीन, नाग, वंग और यसद, ठीक है। उसके बाद चलते हैं मिश्र लोह। तो मिश्र लोह क्या थे? दो या अधिक धातुओं को एकत्र मिलाकर बनाए गए धातुओं को मिश्र लोह कहा जाता है। इसमें आता है हमारा पीतल, कांस्य और वर्त लोह। अब हमें हमारे लोह वर्ग का वर्गीकरण भी मिल जाता है, साथ में हमें हमारे लोह वर्ग की धातुएं भी पता चल जाती है कि हमारे लोह वर्ग में कितनी धातुएं बताई गई है। तो हमारे लोह वर्ग में दस धातुएं हैं। कौन कौन सी? स्वर्ण, रजत, ताम्र, लोह, नाग, वंग, यसद, पीतल, कांस्य और वर्त लोह, ठीक है। अब हमें इनका डिवीजन भी पता चल चुका है कि इन्हें कैसे कैटेगराइज करा गया है, शुद्ध लोह, पुती लोह और मिश्र लोह में। तो शुद्ध लोह में जो थे हमारे, वो हमारे चार आते हैं, स्वर्ण, रजत, ताम्र, लोह। उसके बाद पुती लोह में हमारे तीन आ जाते हैं, वो थे हमारे नाग, वंग और यसद। नाग को हम लेड कहते हैं, वंग को हम टीन कहते हैं और यसद जो है उसे हम जिंक कहते हैं। तो ये थे हमारे पुती लोह के बाद आते हैं मिश्र लोह में। मिश्र लोह में भी हमारे तीन धातुएं बताई गई हैं, वो है पीतल, कांस्य और वर्त लोह। इन दस धातुओं को अगर हम सीक्वेंस में लर्न करते हुए चलते हैं तो हमें धातुओं का ग्रहों से संबंध को रटने की ज़रूरत नहीं है, इसे हम इजीली trick wise cover कर सकते हैं। और इसके साथ ही अगर हमें ये दस धातुएं सीक्वेंस से लर्न है तो हम मिश्र जो लोह है हमारे, उनके जो मिश्र धातुएं हैं उन्हें भी ट्रिकी फॉर्म में लर्न कर सकते हैं। जैसे कि पीतल है तो पीतल किसका मिश्रण है, तो हमें जो हमारा सीक्वेंस में थर्ड थर्ड पे दोनों हैं उन्हें दोनों को ले लेना है। तो थर्ड पे हमारा शुद्ध लोह में ताम्र है और पुती लोह में यसद है। तो पीतल का मिश्रण हुआ ताम्र और यसद, यानी कि हमारा शुद्ध लोह का और पुती लोह का थर्ड थर्ड, ठीक है। उसके बाद देखते हैं कांस्य का मिश्रण। तो कांस्य का मिश्रण है हमारा शुद्ध लोह से, तो हमें फिर से थर्ड को लेना है और पुती लोह से हमें सेकंड को। तो कांस्य का मिश्रण क्या हो गया हमारा थर्ड सेकंड, यानी कि शुद्ध लोह का थर्ड पे क्या है ताम्र और पुती लोह का सेकंड पे क्या है वंग। तो हमारे कांस्य का मिश्रण हो गया हमारा ताम्र और वंग, ठीक है। उसके बाद देखते हैं वर्तलोह का। वर्त वर्तलोह में भी सेम प्रोसीजर है, शुद्ध लोह से थर्ड को तो लेना ही है और उसके बाद सेकंड के बाद जाते हैं हम हमारे पुती लोह के फर्स्ट पे। तो इसमें हो जाएगा हमारा थर्ड और फर्स्ट। तो इसमें आ जाएगा हमारा ताम्र, नाग और उसके बाद हमें पीतल और लोह को तो याद रख लेना है कि पीतल और लोह भी वर्तलोह में लिए जाते हैं। तो हमारे मिश्र लोह के मिश्र धातुओं को याद रखना बहुत ही इजी है अगर हमें ये सब सीक्वेंस से लर्न हो। सबसे पहला हमारा पीतल है, पीतल के लिए हमें थ्री थ्री को लर्न रखना है। उसके बाद कांसा है, कांसे के लिए हमें थ्री टू को लर्न रखना है। उसके बाद वर्तलोह है, वर्तलोह के लिए हमें थ्री वन वाली ट्रिक को लर्न रखना है। बस इसमें हमें ये याद रखना है कि इसके साथ पीतल और लोहा को भी लिया जाता है। तो यहाँ से हमारे मिश्र लोह के मिश्र धातुएं भी हमें मिल जाती हैं। अब देखते हैं हमारा नेक्स्ट टॉपिक जो है हमारा धातुओं का ग्रहों से संबंध। इसको भी हम इजीली ट्रिक से कवर कर सकते हैं। बस इसके लिए शर्त है कि जो हमारी दस धातुएं हैं उनका हमें सीक्वेंस से लर्न हो। तो चलिए देखते हैं धातुओं का ग्रहों से संबंध। तो हमारी जो धातु हैं उनका सीक्वेंस आता है स्वर्ण, रजत, ताम्र, लोह, नाग, वंग, यसद, पीतल, कांस्य और वर्त लोह। तो जो ये हमारे ऊपर के चार हैं ये हमारे शुद्ध लोह थे, जो ये तीन थे ये पुती लोह थे और जो ये तीन नीचे के थे ये हमारे मिश्र लोह थे। तो चलिए अब देखते हैं इनका ग्रहों से संबंध। तो हमें इसे रटना नहीं है, अगर हम इसे कोरिलेट करते हुए चलते हैं तो हम इसे इजीली कवर कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहला है हमारा स्वर्ण। तो स्वर्ण के लिए ग्रह है हमारा गुरु। तो इसे हम ऐसे याद रख सकते हैं कि यार स्वर्ण सबसे कीमती चीज़ है, सबसे महंगी चीज़ है, और जो गुरु होता है वो भी हमारे सभी में श्रेष्ठ माना गया है। तो कहते हैं ना, गुरु गोविंद दो खड़े काको लागे पाए, बलिहारी गुरु आपने गोविंद दियो बताए। तो जैसे ही हमारा स्वर्ण सभी धातुओं में सबसे इम्पोर्टेंट है, गोल्ड सबसे महंगा होता है, सबसे कीमती होता है, वैसे ही भगवान और गुरु में गुरु को ज़्यादा इम्पोर्टेंस दी जाती है। तो स्वर्ण का संबंध हो गया हमारे गुरु ग्रह से, ठीक है। उसके बाद चलते हैं रजत की ओर। तो रजत के लिए हमें चंद्र को कैसे रिलेट करना है? रजत को हम क्या कहते हैं? चांदी या सिल्वर कहते हैं। तो चांदी से हमें चंद्र को रिलेट कर लेना है। चांदी से हमें चंद्र इजीली याद आ जाएगा। रजत का ग्रह हो गया चंद्र। उसके बाद चलते हैं ताम्र यानी कि तांबा की ओर। तो ऊपर से हमें देख लेना है चांद को। तो अगर चांद जाएगा उसके बाद ही तो सूरज आता है, यानी कि रात के बाद ही तो दिन होता है। तो चंद्र से हमें सूर्य को रिलेट कर लेना है कि अगर चांद जाएगा तभी तो हमारा सूरज आएगा। तो ताम्र का हो गया सूर्य से संबंध। उसके बाद चलते हैं लोह की ओर। तो लोह के लिए है हमारा शनि ग्रह। इसे ऐसे रिलेट रख सकते हैं कि सूर्य है तो सूर्य में सबसे पहला अक्षर हमारा स है, तो स से हमें शनि को रिलेट कर लेना है कि जो हमारा अगला ग्रह से संबंध होगा उसका भी स्टार्टिंग स से ही होगा, स स ऐसा हम रिलेट कर सकते हैं। तो स से हमें इजीली शनि याद आ जाएगा। तो लोह का संबंध हो गया शनि से। उसके बाद चलते हैं नाग की ओर। तो नाग के लिए बहुत ईजी है। हमने सबसे पहले जो हमारा ग्रह लिखा था वो था गुरु, तो हमें डे से इन्हें रिलेट कर लेना है। तो गुरु से पहले कौन सा वार आता है हमारा? तो हमारा गुरु से पहले बुध वार आता है। तो नाग का संबंध हो गया बुध ग्रह से। उसके बाद वंग में भी हमने सेम डे को रिलेट करना है कि गुरु के बाद कौन सा डे आता है। तो गुरु के बाद हमारा शुक्र आता है। तो वंग का हमारा ग्रह हो गया शुक्र। बस इनमें नाग और वंग में सिर्फ डिफरेंस ये हो जाता है कि नाग में हम गुरु से पहले का वार को देखते हैं और वंग में हम गुरु के बाद के वार को देखते हैं। तो वंग का ग्रह हो गया शुक्र ग्रह, ठीक है। उसके बाद चलते हैं यशद में। तो यशद का किसी ग्रह से कोई संबंध नहीं होता है। उसके बाद आता है पीतल। तो पीतल का मंगल ग्रह से इसे हम ऐसे रिलेट कर सकते हैं कि हमारे अब लास्ट के तीन ग्रह बचते हैं, वो है हमारा मंगल, राहु और केतु। तो पीतल के लास्ट में भी ल है और मंगल के लास्ट में भी हमें ल मिल जाता है। तो इससे हम इन दोनों को रिलेट कर सकते हैं कि पीतल के साथ उस ग्रह का संबंध होगा जिसके लास्ट में खुद ल वर्ण होगा। तो चलिए ये भी हमारा हो जाता है। तो पीतल का संबंध हो जाता है हमारा मंगल ग्रह से। उसके बाद बचता है कांस्य और कांतलोह। तो इनका तो ईजिली राहु और केतु याद आ जाएगा, जो हमारे लास्ट के दो ग्रह बच जाते हैं। तो ये था हमारा धातुओं का ग्रह के साथ संबंध। बहुत ईजी है, बस हमें थोड़ा सा चीज़ें रिलेट करनी आनी चाहिए और अगर हम इसे एक दो बारी देखेंगे तो हमें ईजिली चीज़ें रिलेट करनी भी आ जाएगी। तो चलिए अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक की ओर। तो है हमारा धातुओं का सामान्य शोधन और मारण। तो चलिए इसे भी देख लेते हैं। तो धातुओं का सामान्य शोधन है, धातुओं को अग्नि में प्रतप्त करके सात बार कदलीकंद स्वरस में बुझाने से सभी धातुएं शुद्ध हो जाती है। सबसे पहले हमें धातुओं को क्या करना है, अग्नि पर गर्म करना है। उसके बाद जब हम उसे सात बार कदलीकंद स्वरस से बुझाते हैं तो हमारी सभी धातुएं शुद्ध हो जाती है। इसके बाद धातुओं के सामान्य शोधन की एक दूसरी प्रोसेस भी देख लेते हैं। तो वो है हमारी खरगोश के रक्त को लेपकर तीव्र अग्नि में तीन बार प्रतप्त करने से सभी लोह शुद्ध हो जाते हैं। हमें क्या करना है, खरगोश के रक्त को लेपकर तीव्र अग्नि में अगर हम तीन बार प्रतप्त या गर्म करते हैं तो हमारी सभी लोह धातुएं शुद्ध हो जाते हैं। तो ये था धातुओं का सामान्य शोधन। अब धातुओं का सामान्य मारण भी देख लेते हैं। तो हमारी धातुओं का हमें सीक्वेंस तो लर्न है ही, तो वो था हमारा स्वर्ण, रजत, ताम्र, लोह, नाग और वंग। तो इनके सामान्य मारण है स्वर्ण का नाग द्वारा, रजत का सुवर्ण माचिका द्वारा, ताम्र का गंधक द्वारा, लोह का हिंगुल द्वारा, नाग का मनसिला और वंग का हड़ताल द्वारा शीघ्रता से मारण हो जाता है। तो ये है हमारी धातुएं और ये है उनके मारण द्रव्य, जिनसे कि इनका इजीली मारण हो जाता है, जिसे कि हम सामान्य मारण कहते हैं। और गंधक अथवा माची के सहयोग से भी सभी धातुओं का मारण हो जाता है और सिर्फ हमारा गंधक और माचिक द्रव्य से भी हमारी सभी धातुओं का इजीली मारण हो जाता है। तो ये है हमारे धातुओं का सामान्य शोधन और सामान्य मारण। तो अगर हमसे धातुओं का सिर्फ सामान्य शोधन और सामान्य मारण EXAM में पूछा जाता है तो इतना सफिशिएंट है, इतने से हमारा इजीली काम चल जाएगा। धातुओं का विशेष शोधन और मारण भी होता है। विशेष शोधन मारण में प्रत्येक धातु का एक अलग द्रव्य से शोधन मारण होता है, जैसे स्वर्ण के लिए अलग होगा, रजत के लिए अलग होगा, ताम्र के लिए अलग होगा। इसीलिए हम उसे विशेष शोधन मारण कहते हैं, क्योंकि उसमें पर्टिकुलर धातु के लिए एक पर्टिकुलर द्रव्य को निर्दिष्ट किया जाता है। जैसे कि हम अगर यहाँ सामान्य शोधन में देखें तो सामान्य शोधन में हमारा कदलीकंद स्वरस से सभी धातुएं, हमारी जितनी भी टेन की टेन धातुएं हैं उनका शोधन हो जा रहा है। और यहाँ अगर मारण में, सामान्य मारण में देखें तो गंधक और माची से सभी धातुओं का मारण हो जा रहा है। बट विशेष शोधन और मारण में सभी धातुओं के लिए अलग-अलग द्रव्य निर्दिष्ट होता है। जैसे स्वर्ण का शोधन द्रव्य अलग होगा, रजत का शोधन द्रव्य अलग होगा, ताम्र का शोधन द्रव्य अलग होगा। वैसे ही मारण में स्वर्ण का मारण द्रव्य अलग होगा, रजत का मारण द्रव्य अलग होगा, ताम्र का मारण द्रव्य अलग होगा। इसीलिए उसे विशेष शोधन कहा जाता है, क्योंकि उसमें हम अलग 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 धातुओं के लिए अलग अलग द्रव्य का प्रयोग करते हैं। तो धातुओं के विशेष शोधन मारण से अभी तक के जितने भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर है उनसे कोई क्वेश्चन नहीं बना है, तो धातुओं का विशेष शोधन मारण हम स्किप करते हुए चलेंगे। धातुओं से अगर कोई लॉन्ग क्वेश्चन बनता भी है तो उसमें मेनली धातुओं का वर्गीकरण पूछ लेगा और उसके साथ ही इंक्लूड कर देगा कि धातुओं का सामान्य शोधन या मारण बताइए। तो ये दोनों चीज़ें तो अब हम अच्छे से कवर कर चुके हैं और इसीलिए हम धातुओं का जो विशेष शोधन और मारण है उसे यहाँ छोड़ रहे हैं, क्योंकि धातुओं का विशेष शोधन और मारण आज तक के प्रीवियस ईयर में कभी भी पूछा नहीं गया है। इसके साथ ही धातु वर्ग से एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक और पूछा जाता है, जो है हमारा लोहा यानी कि आयरन के भेद। तो या तो इसे ये आपसे डायरेक्टली पूछ लेगा कि लोहा के भेद बताइए या ढलुआ लोहा या पिटवा लोहा में अंतर बताइए, या तो अगर लोह वर्ग से लॉन्ग क्वेश्चन बनता है तो ये सबसे पहले हमसे पूछेगा कि धातुओं का वर्गीकरण करते हुए लोह के भेद बताइए या लोह के प्रकार बताइए। तो चलिए इसे भी कवर कर लेते हैं। तो लोह यानी कि लोहा, जिसे कि हम आयरन भी कहते हैं, लोहे की प्राप्ति देख लेते हैं कि लोहा हमें कहाँ से प्राप्त होता है। तो भारत में लोहा प्राप्ति का सर्वोत्तम सर्वसुलभ खनिज गैरिक है, जिसमें 65% तक लोहा मिलता है। तो गैरिक लोहा का सबसे श्रेष्ठ खनिज है, जिससे कि हमें 65% तक हमारा लोहा मिल जाता है। ठीक है, अब देख लेते हैं ढलवा लोहा और पिटवा लोहा में अंतर, या ढलवा लोहा या पिटवा लोहा हम किसे कहते हैं। तो ढलुआ लोहा वह लोहा होता है जब हम भट्टी में लोहे के खनिज द्रव्यों से लोहा को प्राप्त करते हैं तो भट्टी के जो तलस्थ स्थल में जो द्रव यानी कि लिक्विड लोहा बनता है, जब हम इसे किसी शेप या ढांचे में डाल देते हैं तो उसी को हम ढलुआ लोहा कहते हैं। क्या है, जब हम किसी खनिज से लोहे को प्राप्त करते हैं तो जो भट्टी के तलस स्थल में जो हमारा द्रव यानी कि लिक्विड लोहा होता है, अगर हम उसे किसी ढांचे या शेप में डाल देते हैं तो उसी को हम ढलुआ लोहा कहते हैं। तो इसे एक बार रीड भी कर लेते हैं। तो भट्टी के तलस्थ भाग में एकत्रित लोह द्रव को ढांचों में डालकर विविध उपयोगी सामान बनाते हैं, इसे ढलुआ लोहा कहते हैं। जो भट्टी के तलस्थ भाग में जो हमारा द्रव लोहा होता है, अगर उसे विभिन्न ढांचों में डालकर हम कोई सामान बनाते हैं तो उसे हम ढलुआ लोहा कहते हैं। ठीक है, और जब इसी में तीन फीट लंबे और तीन चार इंच मोटे टुकड़े डाले जाते हैं तो इसे पिग आयरन कहते हैं। ठीक है, तो भूरे रंग के पिग आयरन को हम क्या कहते हैं? ग्रे पिग आयरन। और सफ़ेद रंग के पिग आयरन को हम वाइट पिग आयरन कहते हैं। ठीक है, अब हम पिटवा लोहा को भी देख लेते हैं। तो पिटवा लोहा हम किसे कहते हैं? पिटवा लोहा वह होता है जिसमें किसी भी प्रकार की अशुद्धियाँ नहीं पाई जाती है, मतलब जो शत प्रतिशत शुद्ध हो उसे हम पिटवा लोहा कहते हैं। तो इसे एक बार रीड भी कर लेते हैं। तो जिस लोहा में से संपूर्ण अशुद्धियों को हटा दिया जाए तो शुद्ध लोहा प्राप्त होता है, उसे ही पिटवा लोहा कहते हैं। मतलब जिसमें किसी भी प्रकार की अशुद्धियाँ ना हो उसे हम पिटवा लोहा या पिटवा लोहा कहते हैं। ठीक है, अब देख लेते हैं लोहा के भेद। तो हमारे रस रत्न समुच्चय के अनुसार लोहा के तीन भेद बताए गए हैं, मुंड लोहा, तीक्ष्ण लोहा और कांत लोहा। ठीक है, तो इन लोहा में ऊपर से नीचे की ओर आने पर श्रेष्ठता बढ़ती जाती है, मतलब मुंड लोहा से तीक्ष्ण लोहा श्रेष्ठ होता है और तीक्ष्ण लोहा से कांत लोहा श्रेष्ठ होता है। ठीक है, तो तीक्ष्ण लोह और कांत लोह श्रेष्ठ होने के कारण इन्हें औषधि निर्माण के लिए प्रयोग किया जाता है। मुंड लोह को औषधि निर्माण के लिए प्रयोग नहीं किया जाता है। ठीक है, उसके बाद इनके भी सब डिवीज़न है। मुंड लोह के तीन भेद बताए गए हैं, तीक्ष्ण लोह के छः भेद बताए गए हैं और कांत लोह के पांच भेद बताए गए हैं। तो मुंड लोह के थ्री टाइप हैं, मृदु, कुंठ और कंडार। ठीक है, उसके बाद तीक्ष्ण लोह के सिक्स टाइप हैं, खर, सार, हृद्राल, तारावट, वाजिर और काल। ठीक है, उसके बाद कांत लोह के पांच टाइप हैं, भ्रामक, चुंबक, कर्षण, द्रावक और रोमकांत। तो इन सब डिवीज़न का अगर नाम लर्न होता है तो सो बेटर, अगर नहीं होता है तो कोई बात नहीं, बट ये चीज़ हमें अच्छे से लर्न होनी चाहिए कि लोहा का सबसे अच्छा खनिज कौन सा है, ढलवा लोहा और पिटवा लोहा में क्या अंतर है। उसके बाद लोहा के जो मेन टाइप्स है और उनमें भी जो श्रेष्ठ है और किसका हम औषधि निर्माण के लिए प्रयोग करते हैं। तो ये पोर्शन भी अगर आपको अच्छे से लर्न है तो इस चीज़ को हम स्किप भी कर सकते हैं और इतने पोर्शन से भी हमारा इजीली काम चल जाएगा। तो ये था हमारा लोह वर्ग जो अब ऑलमोस्ट कंप्लीट हो जाता है और इसमें जो भी हमारे इम्पोर्टेंस टॉपिक थे वो भी अब हम इजीली कवर कर चुके हैं। तो होप कि आप लोगों के लिए ये वीडियो थोड़ी भी यूज़फुल हो। So please like, comment and subscribe my YouTube channel.